असलाम लेकुम फ्रेंट्स मैं हूं सद्रार एक बर फिर अपने यूट्यूब चैनल मैं आपको वेलकुम करती हूं मेरी आज की वीडियो का जो टापिक है वो है कि आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि हम अपने बैली फैट को कैसे कम कर सकते हैं बैली फैट के जो आराउं कुछ आपके साथ एक्सराइस शेयर करूंगी और कुछ ऐसे ओईल बनाने की रेमेडी शेयर करूंगी जिसको लगाते ही आप अपने बैली फैट के अराउंड जितनी चड़ भी है उसको खतम कर सकते हैं सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पांच ऐसे फूट की जिसको खाते ही आपका बैली फैट है जो वो रिडियूस होना शुरू हो जाएगा सबसे पहले हम आजाते हैं बीन्स के उपर बीन्स यानी डालें रोजाना बीन्स खाने से बाडी फैट कम होता है और डाइजेशन सिस्टम इंप्रूव होता है सेकंड नमबर पह है वो है ककमबर खीरे में लो कैलरीस पाई जाती हैं और ये बाडी में 96% पाने की कमी को पूरा करता है और बाडी को रिफ्रेश रखता है थर्ड नमबर पे हैं वो है आलमंड्स बदाम का इस्तमल हमरे सकिन के साथ साथ बॉडी को भी हेल्दी रखता है बदाम में वाइटमिन और प्रोटीन मुझूद होते हैं जो रोजाना बदाम का इस्तमाल करने से हमारे बैली फेट को कम करता है एपल एक एहम करिदार अदा करता है बैली फेट को खतम करने में और बूस्ट करता है हमारे मेटाबॉलिजम को आप बैली फेट को रिड्यूस करने के लिए एपल साइडर विनिगर का भी यूज़ कर सकते हैं और सब से लास्ट में है वो है ग्रीन लीफ्स अपने डाइट में ग्रीन लिफ्स का ज़रूर इस्तमाल करें ग्रीन हरी सबजियों का इस्तमाल बर्न करता है बैली फैट और आपको न्यूटिशन प्रोवाइड करता है अब मैं आपके साथ एक्सराइज ऐसी शेयर करी हूँ जिसको रोजाना करने से आप अपने बैली फैट को डिडियूस कर सकते हैं इस पिक्चर में आपको दिखाया गया है आपको रोजाना 30 मिनट के लिए यही एक्सराइज को फॉलो करना है इससे आपका बैली फैट रिडियूस हो जाएगा अब मैं आपके साथ एक ओयल की ऐसी रेमेडी शेयर करी हूँ जिसको यूज करने से आप अपने बैली फैट को डिडियूस कर सकते हैं आपको लेना है टू टेबल स्पून कोकनट ओयल और टू टेबल स्पून विक्स वैपर अप जिसे हम विक्स बाम भी कहते हैं आपको इन दोनों का अच्छे से मिक्स करना है और अपने बैली पर इसे अच्छे से अपलाई कर देना है विक्स आपके बैली की चरबी को पिगलाता है और डिडियूस करता है आपके बैली फैट को वीडियो हेलप फिल रही हो तो प्लीज वीडियो को लाइक शेर और सबस्क्राइब जरूर कर दीजिएगा मिलती हो अक्नी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए लाहाफिज